नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभजीत भट्टाचार्य। आप लोग देख रहे हैं SUVO TV. देखिए, जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करना ना भूलना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। इससे क्या होगा, मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा फ्री नोटिफिकेशन आपको चला जाएगा और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलना, बिल्कुल फ्री है। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। देखिए, आज आपको बताऊंगा कुछ astrology के, astrology में कुछ सिंपल टेक्निक जिसको आप इस्तेमाल करके आसानी से किसी भी कुंडली में देख के अगर ये सब ये दो तीन टेक्निक अगर है तो आप उसको prediction दे सकते हैं। देखिए, पहले बार जब आप किसी कुंडली आपके हाथ में आती है, अगर उसको देख के आप दो तीन prediction कर दें उनके बारे में, तो बंदे को या बंदी को आपके ऊपर ऑटोमेटिकली एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, क्योंकि आपको उसको फील कराना होता है ना, सही बंदे के पास आए हैं आप, आप मैं आपके लिए हेल्प कर सकता हूँ। जब भी आप आसानी से दस सेकंड में, पाँच सेकंड में दो तीन prediction कर देंगे तो कहीं ना कहीं बंदा या बंदी आपको आसानी से भरोसा कर लेगा। तो बहुत आसान है, मैं जो बताने वाला उसका आप लिख लीजिए या फिर याद कर लीजिए, और एक नहीं दस बारह सौ कुंडली पर इस्तेमाल करके देखिए क्या सही हो हो रहा है कि नहीं। अगर हो रहा है तो बहुत ही बढ़िया है, तो आप इसको prediction करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> सबसे पहला जो टेक्निक आता है आपका राहु। राहु अगर नाइन हाउस पे आ जाता है या फिर नाइन राशि पे, सबसे बढ़िया होता है राहु नाइन हाउस पर आता है, तो परिवार में किसी को दो शादी होने के योग बनते हैं। क्योंकि मैंने एक वीडियो में कहा था कि राहु हमेशा दो बार काम कराता है, तो उसके रेमेडीज़ भी हमेशा दो बार करने चाहिए। तो राहु अगर आपकी कुंडली में है, चाहे आपके पिताजी हो चाहे आपके दादा हो, मतलब परिवार में कोई आपको, आप जानते हैं उनको, उनके दो शादी हुई है, ऐसा योग बनता है। <clears throat> ठीक है, आमतौर पे आपके बड़े जो है उनके साथ ऐसा होता है। इसके अलावा राहु अगर नाइन हाउस पे है तो परिवार में किसी को कंधे से रिलेटेड, ठीक है, या फिर आपके हाँ हेल्थ रिलेटेड कोई ना कोई पेन, कोई ना कोई इशू हो सकता है। ठीक है, इसको भी आप करके देख सकते हैं, बहुत ही आसान है इसको इस्तेमाल करना। आ, दूसरा पॉइंट, अगर आपकी कुंडली में फोर्थ हाउस में मरकरी बैठे हैं, फोर्थ हाउस में मरकरी मतलब बुध बैठे हैं, तो इंसान जो होगा, आ, ये समझ लीजिए इंसान सुसाइडल टेंडेंसी होता है इनके लाइफ में। लाइफ में पचास साल के आसपास जाके या फिर उसके बाद जा, आगे आ, उसके पचास साल के बीच में जा, जाते जाते एक बार लाइफ में सुसाइड टेंडेंसी आता है, सुसाइड करने की कोशिश करता है तो कुछ गलत कदम उठा लेता है अपने लाइफ के विरुद्ध, जो कि सही नहीं है बिल्कुल। तीसरा, अगर सुसाइड नहीं करेगा तो इन लोगों को और एक सिम्टम मिलता है फोर्थ हाउस में, राहु, फोर्थ हाउस में आपके आपके बुध देव है तो फॉरेन जाने की योग है, घर से दूर जाके काम करने की योग इनके लिए बनता है। ठीक है, अब इसके अलावा फोर्थ हाउस में जब भी बुध बैठते हैं तो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए कोई ना कोई एडिक्शन क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो एडिक्शन मतलब सिर्फ दारू, बियर या फिर सिगरेट नहीं, आपके लिए ऐसा हो सकता है कि आप कुछ खास खाना कुछ हैबिट हो जाए, कुछ खास चीज़ करना आपके लिए हैबिट हो जाए। इस तरह से हैबिचुअल कुछ चीज़ ना कुछ चीज़ आपके लाइफ में होगा अगर आपके बुध देव फोर्थ हाउस में बैठे हैं। अब देखिए अगर आपके कुंडली में हो रहा है, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मार्स आपके सिक्स हाउस में हो, ठीक है, मार्स अगर कुंडली में आपके सिक्स हाउस में है, लग्न कुंडली में, आ, इंसान के घर में हमेशा मिठाई रहता है और उनको मीठा खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। <laughs> मतलब मीठा ख़त्म हो गया, कोई ना कहीं ना कहीं से मिठाई आ ही जाएगा उसके घर में। आप जब भी जाएंगे मिठाई रहेगा, या आप खुद भी जाएंगे उसके घर में तो आप शायद मिठाई लेके जाएंगे। कुछ इस तरह से योग बनता है कि कुंडली में आपके सिक्स हाउस पे राहु आपके मंगलदेव बैठे हैं। इसके अलावा इस व्यक्ति के अंदर गजब का एटीट्यूड होता है, नो, इनके अंदर एक अलग से लेवल के एटीट्यूड और रौब होता है इन लोगों के बिहेवियर में। शायद इनको पता भी नहीं होता क्यों होता है, लेकिन होता है। बहुत लोगों को पता भी नहीं होता, लेकिन इनके लाइफ में होता है एटीट्यूड। एटीट्यूड प्रॉब्लम भी होता है इन लो, इन लोगों के लाइफ में। आ, इसके अलावा <clears throat> मामा के बच्चे के कुछ ना कुछ इशू रहता है, ठीक है, मामा के बच्चे का कुछ ना कुछ इशू, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है। इसके अलावा अगर सिक्स हाउस में मंगलदेव बैठे हैं तो फिर आपके बहन, आपके पिताजी के बहन या फिर माताजी के बहन, इन लोगों की लाइफ में कोई ना कोई इशू हो सकता है। आ, फिर से बता रहा हूँ, अगर आपके सिक्स हाउस में मंगलदेव बैठे हैं तो इंसान की लाइफ में उसकी बहन, पिताजी के बहन या फिर आपके माताजी की बहन लाइफ में कोई ना कोई इशू, कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है। अगर राहु आपके नाइन हाउस पे रहेगा तो पिता की लाइफ जो होगा थोड़ा सा परेशानी पूर्ण हो सकता है, आसान नहीं होगा पिताजी की लाइफ, ठीक है। यूरेनस अगर आपके एट हाउस या फिर सेवन हाउस में होगा तो इंसान की जो डेथ होगा, मौत की जो कारण होगा वो आसानी से खुलासा नहीं होगा। बहुत समय सेवन हाउस और एट हाउस में रहते हैं यूरेनस रहस्य बन जाते हैं उनके मौत का, कैसे मरे, कोई कहेगा खून से, कोई कहेगा सुसाइड टेंशन से, कोई कहेगा इस आ, इसके कारण, कोई कहेगा दूसरा कारण, तो खुलासा नहीं रहेगा। हमेशा एक शक होता रहता है कैसे मरे इंसान। ये यूरेनस सब बैठते हैं तब करते हैं। यूरेनस का काम ही कुछ ऐसा है।
अगर राहु आपके एट हाउस में बैठे हैं, ठीक है, पापी होके, तो यूँ कह सकते हैं कि इंसान जो होगा, इंसान के एक्सीडेंट होने के चोट चपेट लगने के चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। अगर आपके थर्ड हाउस में कोई पापी प्लेनेट बैठे हैं, ठीक है, बहुत बुरी तरीके से पीड़ित हो गए, तो आपके जो जमाए होंगे, अगर आपके जमाए होंगे उनके साथ आपके अच्छे नहीं बनेंगे, ठीक है, या फिर उनके आने के बाद कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में थोड़ा सा बैड लक इशू हो सकता है। देखिए कुछ पॉइंट थे, आपको कुंडली में यूज़ करके देखिए, अगर सही बैठ रहा है जिनसे कमेंट कर सकते हैं, या फिर गलत हो रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे वीडियो देखता लाइक शेयर कमेंट करना भूलना। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम बहुत आसानी से फॉलो कर सकते हैं। मेरी वीडियो देखने बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहना।